प्रभान मंतरी नरेन मोदी ने एशिया देशों के बीच एकता की वकालत करते हैं कि उन्हें विश्व को आकार देनी के लिए और सयुक्त राष्ट समय शासन की वैश्विक संस्थाओं में सुधार के लिए एशिया होने के तौर पर काम करना चाहिए प्रभान मंतरी मोदी ने दक्षिन कोरिया की राजधानी सोल में आयोजित छेटे एशिया नेतरुत्व सम्मेलन में कहां कि यदि एशिया को एक बन कर उभरना है तो उसे अपने आपको शेत्रिय धड़े के रूप में नहीं सोचना चाहिए उन्होंने एशियाई देशों से अपनी साजी विरासत और युवा उड़जा का इस्तमाल एक साजह उद्देश को हासिल करने के लिए कहां केजरिवाल का अफसरों को नया फर्मान उपर अजपाल नजीब जंग के साथ अपनी तीखी तकरार के बीच आप सरकार ने अपने सभी अधिकारियों को एक नया फर्मान जारी किया है उन्होंने अधिकारियों से उपर आज्यपाल या उनके कार्याले से मिले किसी मोखिक या लिखित निर्देश का पालन करने से पहले मुख्य मंत्री या संबंद मंत्री को अवगत कराने को कहां आदेश में कहा गया है कि मुख्य सचियों सहीत नोकर्षाहों को उपर आज्यपाल से किसी निर्देशों पर कारे करने से पहले मुख्य मंतरी और अन्य मंतरियों से विचार विमर्ष करना होगा दिल्ली सरकार के शिर्ष नोकरशाहों की नियूक्तियों पर केजरिवाल और जंग के बीच गेहराते संघर्ष के बीच यहां आदेश आया है कर चोरी करते हैं अब सरकार को कर रहे हैं ब्लेक मैल महराष्ट के उद्योक मंतरी सुभाश देशाई ने दावा किया कि महराष्ट में धातू के व्यापारियों ने 10,000 करोड रुपे से अधिक की बिक्री कर चोरी की है और अब वे अपना कारोबार गुजरा स्थाननतरित करने की धमकी दे कर सरकार को ब्लेक मैल कर रहे हैं उद्योंने बताया कि धातू व्यापारियों महराष्ट छोड़ कर गुजराच जाने की धमकी दे रहे हैं यहां कुछ और नहीं बलकि ब्लेक मैल करना है ताकि सरकार 10,000 करोड रुपे से अधिक के बाकाया बिक्री कर का भुकतान करने से छूट देने की उनकी मांग के आग झाले के झाले कि उनकी खुजरा कुछ तो और नहीं करने से उनकी आवा है।